ipl 2024 auction के दौरान मिचेल स्टार्क और पैट कमिंस पर पैसों की बारिश हुई। कमिंस ने सैम कुरेन के पिछले साल के 18.5 करोड़ रुपए के रिकॉर्ड को तोड़ दिया और नीलामी में 20 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार करने वाले पहले खिलाड़ी बने। हालांकि कुछ घंटे बाद मिचेल स्टार्क ने उन्हें ipl इतिहास में सबसे महंगी खरीद के रूप में पीछे छोड़ दिया। स्टार्क को केकेआर ने रिकॉर्ड 24 करोड़ 75 लाख की बोली लगाकर अपनी टीम में शामिल किया। इन दोनों खिलाड़ियों के इतना महंगा बिकने पर पूर्व दिग्गज खिलाड़ी anil kumble ने बड़ी बात कही है। जियो सिनेमा पर बोलते हुए kumble ने कहा, इस तरह की नीलामी में स्टार्क और कमिंस पर 45 करोड़ रुपए की बोली लगाना, हाँ यह अभूतपूर्व था और हमने कभी नहीं सोचा था कि 20 करोड़ रुपए का बैरियर टूटेगा। लेकिन मैं निश्चित रूप से मानता हूं कि चूंकि केवल चार खिलाड़ी ही प्लेइंग 11 में खेल सकते हैं, मुझे लगता है कि यह उचित है कि आपके पास विदेशी लोगों के लिए कुल कैप का 40 या 45% वेतन हो। आपके पास वास्तव में उच्च गुणवत्ता वाले भारतीय खिलाड़ी हैं, विराट कोहली, जसप्रीत बुमराह, जो ये देख रहे होंगे और सोच रहे होंगे कि ये क्या हो रहा है। kumble ने आगे कहा, यहीं पर मुझे लगता है कि आपको गंभीरता से विदेशों के लिए एक अलग पर्स पर ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि अन्यथा आपके पास बड़ी नीलामी में खिलाड़ी नहीं आएंगे, खासकर विदेशी खिलाड़ी जो मांग में हैं। वे छोटी नीलामी का चयन करेंगे जहां आप जानते हैं कि आपको भरपूर पैसा मिलेगा। ऐसे ही लगातार खबरों के साथ जुड़े रहने के लिए B to B news channel को सब्सक्राइब करें। अपनी राय कमेंट में ज़रूर दें। सतर्क रहें, अलर्ट रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।